हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Protalk YouTube channel में। मैं Prakash जुड़ चुका हूं आपके साथ ई कॉमर्स से रिलेटेड एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज के वीडियो में आप देखेंगे कि Meesho supplier में प्रोडक्ट को कैसे ऐड करते हैं। दोस्तों आप अगर Meesho supplier हो, Meesho ऐप में अपने प्रोडक्ट्स की रिसेलिंग करवा रहे हो, यानी आप वहाँ पे सप्लायर हो और अपने प्रोडक्ट को सेल कर रहे हो, तो आप अपने प्रोडक्ट के catalog कैसे रेडी कर सकते हो Meesho supplier के डैशबोर्ड में जाके, वो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट में तो प्रोडक्ट अपलोड करना का जो प्रोसेस है वो अलग हो जाता है और यहाँ Meesho में तो कम्प्लीटली डिफरेंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको catalog क्रिएट करने पड़ते हैं। तो आज की वीडियो में आप ये देखने वाले हैं कि Meesho supplier में आप catalog को कैसे क्रिएट करोगे। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इस वीडियो को मैं शुरू करूं उससे पहले एक अपडेट आपको दूंगा, जो मैंने इससे पहले वीडियो डाली थी कि ट्रेनिंग के लिए, ऑनलाइन क्यू एन ए के लिए, तो वन बाय वन जो क्यू एन ए होने वाला था, तो आप सभी ने, आप सभी का सबसे पहले तो thank you, आप लोगों ने बहुत से रजिस्ट्रेशन करवा लिए ऑलरेडी। उसमें मैंने आपको तो बोला था कि 50 रजिस्ट्रेशन मैं लूँगा, बट 100 से ज़्यादा भी रजिस्ट्रेशन आ गए हैं। तो बट अब तो वो लिंक क्लोज हो गया है। तो जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवा लिया प्लीज़ वो वेट करें, आपको मेल आएगा और उसके बाद आपको कॉल भी आएगा कि कब आपकी ट्रेनिंग होगी। तो ये एक छोटा सा अपडेट आपके लिए था। तो दोस्तों अब देखते हैं कि Meesho supplier के प्लेटफॉर्म पे आप कैसे प्रोडक्ट को ऐड करोगे। तो प्रोडक्ट कैसे ऐड करते हैं, इसके लिए मैं आपको जो डेस्कटॉप स्क्रीन है उस पर लेके चल जाना चाहूँगा। तो अब चलते हैं अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पे और वहाँ पे देखते हैं कि Meesho supplier में आप प्रोडक्ट को कैसे ऐड करेंगे।
Hlw Dosto, यहाँ हम गूगल में टाइप करने वाले हैं Meesho supplier, तो हमें Meesho का ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा। अब जैसे ही हम Meesho supplier टाइप करेंगे गूगल पे, हमें अपने सेलर पैनल से लॉगिन करना है। देख सकते हैं ये रहा लिंक, इसे मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो यहाँ पर आप जैसे ही इस लिंक पे क्लिक करते हो, आप Meesho के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे और यहाँ पर हमें अपने जो भी हमारा सेलर का ईमेल एड्रेस है और पासवर्ड है उससे लॉगिन करना है। तो चलिए मैं अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेता हूँ। आपका Meesho supplier आपने जब रजिस्ट्रेशन किया होगा तो जो भी आपका ईमेल एड्रेस और पासवर्ड है उससे आपको लॉगिन करना है। फ्रेंड्स, लॉगिन करने के बाद हम देखेंगे कि हमें प्रोडक्ट को कैसे ऐड करना है। तो इसके लिए आपको प्रोडक्ट की इमेज जो है वो अपने डेस्कटॉप पे सेव करके रख लेने हैं। तो आप इमेज जो है वो क्रिएट कर लें। यहाँ पर हमने लॉगिन कर लिया है और इमेज की जो साइज़ है वो 1500 पिक्सल इंटू 1500 पिक्सल होनी चाहिए। यहाँ पर अब आप जैसे कि देख रहे हो तो यहाँ पर आपको catalog अपलोड का ऑप्शन मिल जाता है। तो catalog अपलोड के ऑप्शन पे आपको देख सकते हैं लेफ़्ट साइड में है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है।
आप जैसे ही कैटलॉग अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, हम यहाँ पर प्रोडक्ट अपलोड करने के प्रोसेस को शुरू कर चुके हैं। यहाँ पर ऐड सिंगल कैटलॉग का आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, तो हम लोग इस पर क्लिक कर देते हैं। फ्रेंड्स, इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो ऐड अ सिंगल कैटलॉग, यहाँ पर आपको आपकी कैटेगरी सर्च करने की ऑप्शन मिल जाएगी। आप या तो मैनुअली कैटेगरी चूज कर सकते हो नीचे ऑप्शन से, या फिर आप सीधे कैटेगरी यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो। आप यहाँ पर देख सकते हो जो भी कैटेगरी है आप चूज भी कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्ट यहाँ पर जो भी आपको कैटेगरी के प्रोडक्ट को अपलोड करना है यहाँ पर आप उस कैटेगरी का नेम सर्च कीजिएगा तो भी आपको मिल जाएगा।
तो जैसे कि मैं यहाँ पर चॉपर लिस्ट करके आपको दिखाने वाला हूँ, अधिकतर प्रोडक्ट का जो प्रोसेस है सेम है। तो चॉपर मैंने सेलेक्ट कर लिया, ऐड अप प्रोडक्ट का इमेज आ रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें जितने भी प्रोडक्ट ऐड करने हैं एक कैटलॉग में आप मैक्सिमम नाइन प्रोडक्ट ऐड कर सकते हो। तो एक कैटलॉग में हम नाइन प्रोडक्ट ऐड करेंगे। तो ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जितने अपने एक कैटलॉग में जितने प्रोडक्ट रखने हैं आपको एक एक करके उसके इमेज यहाँ पर सेलेक्ट करने हैं। तो मुझे यहाँ पर अपने कैटलॉग में दो प्रोडक्ट को रखना है, दोनों चॉपर हैं, तो उसके इमेज मुझे यहाँ पर सेलेक्ट करने हैं। अब यहाँ पर मैंने फर्स्ट इमेज सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए एड एट प्रोडक्ट का ऑप्शन आ रहा है, तो दूसरा प्रोडक्ट भी मैं ऐड कर सकता हूँ। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं मैक्सिमम नाइन प्रोडक्ट एक कैटलॉग में आप रख सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये हर एक कैट ये जो हर एक प्रोडक्ट है उसका फ्रंट इमेज अभी अपलोड हो रहा है, ये ध्यान रखें। अभी एक ही प्रोडक्ट का दो चार इमेज अपलोड नहीं हो रहा है, बल्कि हर एक प्रोडक्ट का फ्रंट इमेज अपलोड हो रहा है। तो हमने यहाँ पर दो प्रोडक्ट रख लिए हैं। अब यहाँ पर हम लोग कंटिन्यू करते हैं। तो फ्रेंड्स, कंटिन्यू आप जैसे ही करोगे यहाँ पर देख सकते हैं हमारे दोनों प्रोडक्ट आ गए हैं, प्रोडक्ट वन, प्रोडक्ट टू। अब यहाँ पर आप एक प्रोडक्ट के जितने चाहे उतने इमेज अगर आप जान देना चाहते हो कि एक से ज़्यादा इमेज मैं यहाँ दे दूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड में इमेज देने का ऑप्शन मिल रहा है, वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए Meesho प्राइस, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर Meesho को Meesho को आप किस प्राइस पे देना चाहते हो ये आपको यहाँ पर लिखना है। अब इसमें कमीशन ऐड होगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये अभी आपने सौ रुपये में Meesho में लगाया, इसमें से आपके कैटलॉग के हिसाब से कमीशन लगेगा। तो यहाँ पर मैंने G S T eighteen percent इसमें था, जी एस टी मैंने डाल दिया और यहाँ पर इसके प्रोडक्ट का वेट मैंने डाल दिया और कंट्री ऑफ ओरिजिन इसका मैंने डाल दिया। अब यहाँ पर एस के यू जो है वो ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हो या नहीं भी डाल सकते हो। यहाँ पर साइज़ जो है वो मैंने फ्री साइज़ यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और एच एस एन कोड जो भी आपका प्रोडक्ट का हो वो आपको ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट कर लेना है। और एस क्यू जैसा कि मैं बता रहा था ऑप्शनल है, तो आप एक्स क्यू अगर रखना चाहते हो अपने प्रोडक्ट का तो रख सकते हो। इससे आपको ऑर्डर जब आते हैं तो ढूंढने में आसानी होती है। अगर आपको नहीं रखना है तो भी आपका काम चल जाएगा, मैंडेटरी नहीं है। अब जैसा कि मैं इमेज के बारे में बता रहा था, तो इस प्रोडक्ट के अगर आपको और भी इमेज ऐड करने इसी प्रोडक्ट के, जैसे कि तीन चार साइड से अगर आपको इमेज देने हैं तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करके अपलोड कर सकते हो।
तो यहाँ पर आप अदर इमेज, ये आपका फ्रंट इमेज होगा जो हमने फर्स्ट में सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, अब आपको यहाँ पर इन्वेंट्री का ऑप्शन आ रहा है। तो इस, इस प्रोडक्ट के आपके पास कितने इन्वेंट्री है वो आपको यहाँ पर फिल करने हैं। तो टोटल मेरे पास अगर जितने भी आपके पास पीसेस पड़े हो प्रोडक्ट के, आप वहाँ पर ये फिल करेंगे। तो मैं यहाँ पर इन्वेंट्री मेरी हंड्रेड मैं अभी फिल कर रहा हूँ, मेरे पास हंड्रेड इन्वेंट्रीज हैं, तो मैं यहाँ पर हंड्रेड इन्वेंट्री इसमें फिल कर देता हूँ। आपके पास जितने भी प्रोडक्ट पड़े हुए हों, आपके पास जितने भी प्रोडक्ट हैं वो आपको यहाँ पर फिल करने हैं। इसके बाद फ्रेंड्स लेंथ साइज आ रहा है कि प्रोडक्ट का लेंथ क्या है, विड्थ क्या है, ये आपको यहाँ पर फिल करना है। तो आप ड्रॉप डाउन से ही आपको सिलेक्ट करना होगा कि प्रोडक्ट का लेंथ क्या है, विड्थ क्या है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इसको सिलेक्ट करने के बाद अब जो प्रोडक्ट है उसका पैकिंग जब आप कर, करोगे उसके, तो पैकिंग के बाद उसकी क्या साइजेज है, क्या लेंथ है, क्या विड्थ है, ये आपको यहाँ पर फिल करना है। तो यहाँ पर आपको सब कुछ फिल कर दें, जो भी आपका पैकिंग करने के बाद जो भी प्रोडक्ट का लेंथ है, जो भी प्रोडक्ट का विड्थ है, पैकिंग करने के बाद क्या होगा वो आप ड्रॉप डाउन से आपको सिलेक्ट करना है और फिल कर देना है। पैकिंग लेंथ, हाइट, ब्रेथ, ये तीनों हमने फिल कर दिया। अब हमसे पूछा जाता है कि पैकिंग ये यूनिट क्या है, ये आपने किस में लिया है, तो इसमें इसे मैंने सेंटीमीटर में लिया है, तो यहाँ पर मैं यहाँ पर सेंटीमीटर फिल कर देता हूँ। फ्रेंड्स इसके बाद प्रोडक्ट का पैकिंग करने के बाद क्या वेट होगा ये आपको यहाँ पर देना है। तो वेट यहाँ पे ग्राम्स में तो देख लेते हैं, तो मैं यहाँ पर केजी पे सिंपली सिलेक्ट कर लेता हूँ यूनिट। ग्राम्स में भी देखते हैं मिलता है या नहीं, तो मैं बहुत नीचे आना पड़ेगा फ्रेंड्स। इसको मैं सीधा यहाँ पे ग्रा केजी में सेलेक्ट कर लेता हूँ, और क्योंकि पैकिंग करने के बाद 400 ग्राम वेट होता है तो मैं पॉइंट फोर के जी इसका वेट मेंशन कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये जितने फील आप देख रहे हैं ये मैंडेटरी नहीं है, तो इसे आप फिल नहीं भी करेंगे तो चल जाएगा आपका काम, और आप फिल भी कर सकते हो आ, ये जो डायमेंशन वगैरह है। तो ये हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट हो गया। आप सेकंड प्रोडक्ट में भी आपको सारे डिटेल फिल करने होते हैं। अगर आप फर्स्ट प्रोडक्ट के जितने भी डिटेल है वो सेम कॉपी करना चाहते हो तो सिंपली आपको देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी क्लिक है copy input detail to all product, तो यहाँ पर आप सिर्फ क्लिक करोगे तो वो सारे प्रोडक्ट पे हमारा हो जाएगा। ठीक है, नहीं मतलब इसे आप हमें चेक करके रखना है। अब यहाँ पर देखिए मैंने चेक करके रखा था तो ऑलरेडी सारे डिटेल फिल आ गए हैं। आपको अगर डिटेल चेंज करने हैं तो आपको वहाँ पर अनचेक अनक्लिक करना है और फिर डिटेल को चेंज कर देना है। अगर आपको सारे प्रोडक्ट्स में अपने सेम डिटेल रखने हैं तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है कि हमारे सारे प्रोडक्ट में यही डिटेल जाएंगे। इसके बाद आपको सबमिट कैटलॉग पे सिंपली क्लिक कर देना है और कुछ टाइम ये क्वालिटी चेक में रहेगा। जैसे ही कस्टमर केयर इसे चेक कर लेते हैं कि आपके प्रोडक्ट की डिटेल वगैरह इमेज वगैरह सब कुछ ठीक है तो ये लाइव हो जाएगा। तो होप दोस्तों आपको समझ में आ गया हो कि Meesho supplier में आप कैसे प्रोडक्ट को ऐड करोगे। देख सकते हैं अभी हमारा क्वालिटी चेक में है। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, साथ ही चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.